जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं Havildar Hangpan Dada के बारे में, जिनका जन्म 2 अक्टूबर 1979 को हुआ था। वो भारतीय सेना के एक जवान थे जो 27 मई 2016 को उत्तरी कश्मीर के शमशाबाड़ी में आतंकवादियों के साथ मुठभेड़ में शहीद हुए। वीर गति प्राप्त करने से पूर्व उन्होंने चार हथियारबंद आतंकवादियों को मौत के घाट उतार दिया। इस शौर्य के लिए उन्हें 15 अगस्त 2016 को उन्हें मरणोपरांत Ashoka Chakra से सम्मानित किया गया। Ashoka Chakra शांति काल में दिया जाने वाला भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है। दादा बचपन से ही आर्मी ज्वाइन करना चाहते थे और उन्होंने 28 अक्टूबर 1997 को third battalion of parachute regiment join किया। उसके बाद 2005 को उन्हें असम रेजिमेंटल सेंटर में ट्रांसफ़र कर दिया गया। ये फिर वहाँ तीन साल के टर्नओवर के बाद 24 जनवरी 2008 को उन्होंने चौथी बटालियन असम रेजिमेंट को ज्वाइन किया। कुछ दिन यूनिट में अपने कार्यकाल को पूरा करने के बाद उन्होंने राष्ट्रीय राइफल ज्वाइन करने की इच्छा जाहिर की। इसके बाद मई 2016 को उन्होंने 35वीं राष्ट्रीय राइफल ज्वाइन कर ली, जो कि उस वक्त जम्मू एंड कश्मीर के कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में डिप्लॉयड थी। 26 मई 2016 को जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा जिले के नौगाम सेक्टर में आर्मी ठिकानों का आपसी संपर्क टूट गया था। तब Havildar Hangpan Dada को उनकी टीम के साथ भाग रहे आतंकवादियों का पीछा करने और उन्हें पकड़ने का जिम्मा सौंपा गया। इनकी टीम एलओसी के पास शमशाबारी माउंटेन पर करीब तेरह हजार फीट की ऊंचाई वाले बर्फीले इलाके में इतनी तेजी से आगे बढ़ी कि उन्होंने आतंकवादियों का बच निकलने का रास्ता ही रोक दिया। इस बीच आतंकवादियों ने टीम पर फायरिंग शुरू कर दी। आतंकवादियों की तरफ से हो रहे भारी फायरिंग की वजह से इनकी टीम आगे नहीं बढ़ पा रही थी। तब इन्होंने जमीन के बल लेटकर पत्थरों की आड़ में छुपते हुए आगे बढ़े और आतंकवादियों के काफी करीब पहुंच गए। फिर दो आतंकवादियों को मार गिराया, लेकिन इस गोलाबारी में वो भी बहुत बुरी तरह से जख्मी हो चुके थे। तीसरा आतंकवादी वहां से बच निकल निकला। दादा ने अपने जख्मों की परवाह ना करते हुए उसका पीछा किया और इस दौरान दादा की इस आतंकवादी के साथ हाथापाई भी हुई, लेकिन इन्होंने इसे भी मार गिराया। इस एनकाउंटर में चौथा आतंकी भी मारा गया। उनके इस असाधारण वीरता और पराक्रम के लिए उन्हें मरणोपरांत Ashoka Chakra से सम्मानित किया गया। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please do like and subscribe my channel. Thank you so much. जय हिंद।